नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव का आखिरी चरण का मतदान अभी हो रहा है और इससे पूर्व नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के संन्यास वाले बयान पर उनको घेरा है। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार के संन्यास के ऐलान पर कटाक्ष करते हुए कहा है कि जिनका आखिरी चुनाव है, बिहार की जनता उनको वोट क्यों दे। आपको बता दें कि लगातार सत्ता पक्ष भी विपक्ष पर हमला करता रहा है तो विपक्ष भी सत्ता पक्ष को घेरने में पीछे नहीं हटा है। साथ ही साथ आपको बता दें कि आज 7 नवंबर को बिहार में तीसरे और आखिरी चरण का मतदान हो रहा है, लेकिन इससे पहले पटना में RJD के नेता तेजस्वी यादव ने मीडिया से बातचीत की और मीडिया से बात करने के दौरान नीतीश कुमार के संन्यास के ऐलान पर उन्होंने नीतीश कुमार को आड़े हाथों लिया है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार के संन्यास के ऐलान पर तेजस्वी यादव ने कहा कि जिनका आखिरी चुनाव है उन्हें जनता वोट क्यों दे। साथ ही साथ क्या कुछ कहा है नीतीश कुमार पर तेजस्वी यादव ने, आप इस वीडियो में सुनिए।
हमने बयान देखा आदरणीय नीतीश कुमार जी का, उनकी शायद पूर्णिया में धमदाहा में एक सभा रही। उस सभा में वो मेरे ख्याल से आखिरी चुनावी सभा थी। उन्होंने बोला कि अब उनका आखिरी चुनाव है। हम ये कहना चाहते हैं बिहार के लोगों को कि हम शुरू दिन से एक ही बात कहते रहे हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री थक चुके हैं, बिहार उनसे संभल नहीं रहा है। उन्होंने कहा कि संन्यास लेंगे, उनकी आखिरी चुनाव है, लेकिन हम ये कहना चाहते हैं बिहार के लोगों को, जो व्यक्ति का आखिरी चुनाव है उनको वोट देने का कोई मतलब नहीं है।
तो सुना आपने किस तरह तेजस्वी यादव कह रहे हैं नीतीश कुमार को कि अब नीतीश कुमार से बिहार नहीं संभल रहा है। अब आपको बता दें कि तीसरे और आखिरी चरण का मतदान आज हो रहा है और आने वाला 10 नवंबर बताएगा कि बिहार में सरकार किसकी बनेगी। लेकिन इससे पूर्व जब नीतीश कुमार ने धमदाहा में रैली के दौरान कहा बिहार की जनता से कि ये उनका आखिरी चुनाव है, और इस वाले बयान पर अब लगातार बिहार के इस चुनावी घमासान में भी लगातार इस महासंग्राम में घमासान भी मच गया है और नीतीश कुमार के इस बयान पर विपक्ष उन पर हमला भी कर रहा है, तो साथ ही साथ सत्ता पक्ष साफ-साफ कह रहा है कि बिहार में NDA को ही समर्थन मिलेगा और बिहार में NDA की ही लहर है। अब किसकी लहर है, समर्थन किसे मिलेगा, ये तो आने वाला 10 नवंबर बताएगा और 10 नवंबर को पता चलेगा कि बिहार में किसकी सरकार बनेगी। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए NATION NEWS. धन्यवाद।